Hello everyone, welcome to Careersinfo dot in. स्वागत करती हूँ आपका करियर इन्फो में। इस वीडियो हम DAV PUBLIC SCHOOL की जो वैकेंसी आई हुई है ऑल इंडिया से, ऑल इंडिया जितनी भी DAV PUBLIC SCHOOLS हैं उसमें एक साथ रिक्रूटमेंट के लिए प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और किस तरीके से आपको अप्लाई करना है वो सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखेंगे और किस तरीके से आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे उसका स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ हम देखेंगे डिटेल में। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर अभी भी विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इससे आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस नहीं होगी। तो चलिए देखते हैं वैकेंसी में किस तरीके से इस वैकेंसी में अप्लाई करना है और इसका पूरा प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले हम वेबसाइट पे चलेंगे, वहाँ पे मैं आपको बताऊँगी। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं। आपको मैं ये लिंक जो है अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप डिस्क्रिप्शन में सबसे लास्ट तक जाइएगा, वहाँ पर आपको ये वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे D A V recruit dot D A V C M C dot in पर जब आप जाएंगे, जैसे ये पेज ओपन करेंगे तो ये पॉपअप होकर के आएगा इम्पोर्टेंट नोटिस, जो कि है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है आ, कि DAV CMC बता रहा है कि does not send individual message और ईमेल्स रिक्वेस्टिंग फ़ी और ऑनलाइन वीडियो इंटरव्यूज़ के लिए। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने पहले से ही आपको जो है वार्निंग दी है कि DAV ऐसा कोई भी जो है मैसेज नहीं देता है या मेल नहीं कर मेल नहीं मेल के लिए रिक्वेस्ट, ऐसी कोई रिक्वेस्ट नहीं करता है फ़ीस के लिए, और साथ ही में ऑनलाइन वीडियो कॉल की इंटरव्यूज़ के लिए भी ऐसा कोई भी फैसिलिटी नहीं करता है। ठीक है, अगर ऐसा कुछ भी होता है तो ये एक फ्रॉड मैसेज होगा, वो DAV की तरफ से नहीं होगा, तो आप इसके लिए बी अवेयर रहिए। ठीक है, यहाँ पे DAV staff recruitment website जो दी हुई है इस पर ही आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर रिक्रूटमेंट मिलेगी एंड ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो इसी वेबसाइट से ही आपको मिलेगी। तो ये वेबसाइट की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ठीक है, यहाँ पे नॉमिनल एप्लीकेशन फ़ी आपको लगेंगी एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें डिटेल में दी हुई होंगी और ऑथेंटिक आपको इस वेबसाइट से ही अप्लाई करना है। किसी और भी अगर आपको मेल आता है या कोई मैसेज आती है उसको आपको एक्सेप्ट नहीं करना है। ठीक है, तो ये इन्होंने पहले से ही आपको जो है एक इम्पॉर्टेंट नोटिस दे रखा है। ठीक है, इसके अलावा मैंने अभी कल ही DAV की रिक्रूटमेंट का डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दिया हुआ है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। उस वीडियो को का लिंक भी मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आ, किस तरीके से आ, किस किस चीज़ों में वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। और इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स भी किए हैं, बहुत सारी क्वेरीज़ हैं जिनको ये नहीं समझ में आ रहा है, उनको लग रहा है कि जोन वाइज वैकेंसी आई हुई है। तो इस बार मैं फिर से आप लोग को इस वीडियो में क्लियर कर देती हूँ कि अभी तक जो है डीएवी अपनी वैकेंसी इंडिविजुअल निकालती थी, zone wise, state wise and अलग अलग स्कूल की अपनी वैकेंसीज आती थी। बट अभी क्या है, इस साल से जो अभी ये नोटिफिकेशन आई हुई है वो जो तीस जनवरी को अभी न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है और वेबसाइट पे भी अपडेट हुई है, तो उसमें ये लिखा हुआ है कि जिस तरीके से आर्मी पब्लिक स्कूल का आप सीएसबी कार्ड लेते थे टेस्ट देकर और उसके बाद स्कूल में आप जाकर इंटरव्यूज़ देते थे और डेमोन्स्ट्रेशन होता था और उसके बाद आपका सिलेक्शन होता था, तो जो है सेम वैसे ही प्रोसेस अब डीएवी भी करेगा। इसके पीछे आ, मैं आपको आ, कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसा हो रहा था कि डीएवी के जो पहले के जो जो काम करते थे वहाँ पे जो टीचर्स थे उनको बहुत सारी शिकायतें थी कि पार्शियलिटी होती है और बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी नहीं है स्कूल्स के स्कूल के एनवायरनमेंट में और मैनेजमेंट में। तो उस उस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए I think इस तरीके का एक कदम उठाया जा रहा है। तो ये इससे हर चीज़ में जैस जो सिलेक्शन होगा टीचर्स का और टीचिंग स्टाफ का और नॉन टीचिंग स्टाफ का, तो ये बहुत ही जो है ट्रांसपेरेंट होगा, इसमें कोई भी पार्शियलिटी नहीं होगी, ठीक है। चाहे वो आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो, चाहे वो आपका जो है ये आपका जो प्रमोशन होता है उसको लेके, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप आएंगे ये पेज ओपन होगा, देन अप्लाई नाउ पे जब आप आएंगे, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे read the instructions given below very carefully, ठीक है। तो यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं। सबसे पहले आपको mobile number and email ID के थ्रू जो है आपको अपना रजिस्टर करना होगा, जिसमें आपको ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को आप फिल करेंगे एंड देन उसके बाद जो है आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ये new new registration and login के लिए आएगा ये ऑप्शन, ठीक है, जिसमें आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें फिल करेंगे। टाइटल लिखेंगे आप, टाइटल में आप मान लीजिए मिसेस, ठीक है, फुल नेम आपका जो भी है वो लिखेंगे, मोबाइल नंबर देंगे, ईमेल आईडी देंगे एंड यहाँ पर आप लिखेंगे टिक करके सेंड ओटीपी लिखेंगे, ठीक है। अब आगे का प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। आगे के प्रोसेस में अगर आप टीचिंग स्टाफ में अप्लाई करना चाहते हैं तो टीचिंग के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया होगा। एंड then यहाँ पे मिनिस्ट्रियल पोस्ट होंगे जो कि नॉन टीचिंग होगा, ठीक है। और यहाँ पे रिक्रूटमेंट के फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दी हुई है, जो कि मैंने कल के वीडियो में आपको डिटेल में ये चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट, जब आप मान लीजिए आप टीजीटी पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या टीजीटी के लिए, उसके पहले आपको जब आप ये ओटीपी डालकर लॉगिन करेंगे तो इस तरीके का इंफॉर्मेशन आएगा आपको कि आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए, इसे आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। Before filling out the application form please ensure that the following documents are duly attested, ठीक है। ये आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो कि गूगल क्रोम या फायरफॉक्स से आपको फिल फॉर्म करना, फुल फॉर्म को फिल करना होगा। यहाँ पे आपको पोस्ट पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ लगेगी जो कि जेपीजी फॉर्म में होनी चाहिए और हंड्रेड के बी की होनी चाहिए। क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, और यहाँ पर के बी लिखा हुआ है, साइज़ भी लिखा हुआ है कितने साइज़ होने चाहिए। ग्रेजुएशन का आपका होना चाहिए सर्टिफिकेट, पोस्ट ग्रेजुएशन का होना चाहिए, प्रोफेशनल डिग्री जो भी आपने B A D L Ed किया हुआ है, बी टी सी किया हुआ है, वो सब चीज़ें लगेंगी। एंड इसके अलावा any other documents specific as per requirement, जैसे कि सी टेट, यू पी टेट, आपने जो भी एस टेट आपने क्लियर किया है उसका आपका लगेगा। सारे जो है वो ढाई सौ के बी के होंगे और सिर्फ फोटोग्राफ एंड हाँ फोटोग्राफ आपका जो है हंड्रेड के बी का होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं एक एक पोस्ट के लिए जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया रहेगा। ये दिया हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिसमें नर्सरी टीचर ट्रेनिंग के लिए आपको, टीचर्स के लिए आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए इसके फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, प्लस आपका टू ईयर एन टी टी होना चाहिए, या फिर जे बी टी अगर आपने टू इयर्स का किया हुआ है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए भी यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ कंसर्न सब्जेक्ट में, बी एड होना चाहिए, ठीक है। हाँ, इसके अलावा ट्रेंड टीचर के लिए आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, बीएड होना चाहिए और सी टेट एस टेट का पेपर टू आपका क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट्स टीजी टीजीटी में पूछ रहे थे कि म्यूज़िक के लिए वैकेंसी है कि नहीं, डांस के लिए वैकेंसी है कि नहीं, तो ये सारे ही सब्जेक्ट के लिए एक ही बार आपको फॉर्म फिल करना होगा और आपको ये एग्ज़ाम देना ही है, चाहे वैकेंसी हो ना हो, आपको ये एग्ज़ाम देना ही है। इस एग्ज़ाम में जो आप मार्क्स गेन करेंगे एंड उसके बाद जो भी आपका स्टेट है, जिस भी आपका ए, जो आपका लोकेशन के आसपास के जो डीएवी स्कूल है उसमें वैकेंसी आती है, या आप किसी और भी स्टेट में अप्लाई करना चाहते हैं उसमें आप अप्लाई करेंगे इसके स्कोर कार्ड के थ्रू, सीबीटी का जो एग्ज़ाम होगा उसके स्कोर के थ्रू।
पीआरटी में भी आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए 50% मार्क्स के साथ, बीएड होना चाहिए 2 ईयर का, या जेबीटी वाले या फिर बीएलएड 4 ईयर वाले कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट एस्टेट आपका पेपर 1 क्लियर होना चाहिए। इसमें भी art, painting, music, dance candidates इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा प्रोसेस दिया हुआ है। ठीक है, जिस तरीके से पीआरटी के लिए है, PRT English, PRT Hindi, PRT Sanskrit, आपका जो भी सब्जेक्ट है ये पीआरटी के सेक्शन में आएंगे। सब्जेक्ट वाइज एक एक चीज़ें दी होंगी, उसकी डिटेल्स भी दी होंगी, उस पर आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके ये यहाँ पे स्टाफ रिक्रूटमेंट में जो मैंने आपको प्रोसेस बताया था, टाइटल आप यहाँ पर देंगे, फुल नेम लिखेंगे, मोबाइल लिखेंगे, ईमेल आईडी लिखकर यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेंड ओटीपी आ जाएगा आपको। ओटीपी आने के बाद यहाँ पर आप लॉगिन करेंगे, अपना जो आपने डिटेल्स भरे थे वो सारी चीज़ें भरने के बाद आप यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए फिल किया था तो यहाँ पर मेरा शो हो रहा है। ठीक है, ओटीपी भर के एंड then यहाँ पे फर्स्ट प्रोसेस पे जब आप आएंगे यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा, कंटिन्यू करेंगे एंड then यहाँ से आपका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें डिटेल्स में लिखेंगे आप, देख लीजिए। जैसे यहाँ पे आप स्टेट लिखेंगे, जिस भी आप स्टेट में अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। अप्लाई पीजीटी के लिए अप्लाई किया है आपने, पीजीटी मैथ्स के लिए, यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू दबाएंगे एंड उसके बाद नीचे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जब आप आएंगे तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको यहाँ पे अपनी पिक्चर पेस्ट करनी होगी। हाँ, यहाँ पर देखिए personal information, qualification and other information देनी होगी, तो ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी होंगी। ठीक है, मोबाइल, व्हाट्सएप नंबर, ये ईमेल आईडी और रेजिडेंशियल एड्रेस। तो ये एड्रेस आप जो है संभाल के दीजिएगा, क्योंकि मे भी हो सकता है इसका जो सीबीटी का टेस्ट होगा, सीबीटी का जो भी एग्ज़ाम होगा, ये आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग ही सेंटर देंगे, क्योंकि सेंटर फिल करने का कोई ऑप्शन यहाँ पे मुझे दिखाई नहीं दिया है। ठीक है, तो आप जिस जहाँ का सेंटर चाहते हैं तो आप एड्रेस जो है, जैसे मान लीजिए आप आ, कहीं के हैं, मान लीजिए आप आ, जो है झारखंड के हैं और झारखंड में रांची के हैं, तो वहाँ का रांची का एड्रेस देंगे, तो वहीं के आसपास में कहीं पे आपका सेंटर पड़ेगा। देन क्वालिफिकेशंस यहाँ पे आप फिल करेंगे, ये सारी डिटेल्स आप डालेंगे, जैसे कि एग्जामिनेशन पास कब किया है आपने, name of board, marks, total marks, percentage, division. ठीक है, और यहाँ पर आपको पास्ट इन कॉरेस्पॉन्डेंस है या फिर रेगुलर है, ये सारी चीज़ें भेजनी है और यहाँ पर अटैच करना है आपको सारे डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, जो जो मैंने आपको बताया था। इसके बाद डिक्लेरेशन में आपको सब दोनों पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर आएगी और चीज़ें जैसे कि यहाँ पे दिया है ना ये एग्ज़ाम क्वालिफिकेशन अदर इंफॉर्मेशंस में आपको फिर ये सारी चीज़ें डिटेल में, हाँ आपका जो भी मार्क्स वगैरह हैं ये सारी चीज़ें डिटेल में फिल करेंगे आप। एंड यहाँ पर अटैच करेंगे जो सर्टिफिकेट्स हैं वो। एंड अदर इंफॉर्मेशंस में आपको यहाँ पर सिग्नेचर अपना यहाँ पे डालना है, ठीक है। एंड यहाँ पर रिव्यू करना है, सबमिट करना है। मैनुअल सिग्नेचर आपको अपलोड करना है और यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है। ये दोनों चीज़ें हो गई आपकी। अब इस तरीके से ये पूरा जो है आपका पेज जब आप यहाँ पे रिव्यू करेंगे एंड सबमिट करेंगे, रिव्यू करके सबमिट करेंगे, तो इस तरीके से ये पूरा जो है प्रीव्यू विंडो आपका बनकर पूरा आपको इस तरीके से फॉर्म फिल होके सामने आएगा। एंड then आप पेमेंट के ऑप्शन पर जाएंगे, यहाँ पे पेमेंट में आप यहाँ पे अपना डिटेल्स डालेंगे, ठीक है। अब देखिए पेमेंट आपको कैसे करना है। पेमेंट जो है वो आपका credit card and net banking के थ्रू ही होगा, यूपीआई का यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स दे के एंड सबमिट करना होगा। यहाँ पे देखिए, ठीक है, सेव एंड कंटिन्यू करेंगे जब आप, तो यहाँ पर आपको एसबीआई या जो भी आपका कार्ड है उसके अकॉर्डिंग ये ऑप्शन आएगा। ये सारी डिटेल्स यहाँ पर होगी, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अपना जब जो आपका आएगा, ठीक है। उसके बाद ये प्रोसेसिंग का पेमेंट आएगा एंड then यहाँ पर आपका फॉर्म फिल का जो आपका फ़ी पेमेंट है वो आपका हो जाएगा। तो फिर ये पूरी जो है चीज़ें आपका यहाँ पे देखिए पेमेंट सक्सेसफुली का ऑप्शन आएगा एंड आपको लास्ट में क्या करना है, अपना जो एप्लीकेशन पेमेंट एप्लीकेशन प्रिंट है इसका आपको डिटेल्स ले लेनी है और फिर ये आपका फाइनल एप्लीकेशन सबमिशन का इस तरीके से आपके पास मैसेज आएगा और इसको आपको संभाल कर रखना होगा अपने पास, ठीक है। तो ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस बताया कि आप किस तरीके से पूरा प्रोसेस बताया कि किस तरीके से आपको DAV PUBLIC SCHOOL का जो कंबाइंड एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, जिसमें टीचर्स का और नॉन टीचिंग का जो एग्ज़ाम होगा उसमें आप अपीयर होंगे। पूरा फॉर्म का प्रोसेस मैंने आपको बताया। इसके बाद भी यदि आपका कहीं भी कोई भी क्वेश्चन हो, कमेंट हो, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिए, मैं वहाँ पर रिप्लाई कर दूँगी। और वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखिए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो और कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, ठीक है। और साथ ही में इस वैकेंसी के बारे में मैंने एक और वीडियो बनाई हुई है, वो भी डिटेल में देखिएगा। इसके अलावा आप DAV PUBLIC SCHOOL की एग्ज़ाम की किस तरीके से प्रिपेयर करें उसके बारे में भी मैंने वीडियोज़ पहले की प्रोवाइड कराई है और अभी लेटेस्ट वीडियोज़ आप लोग की रिक्वेस्ट पे जितनी कमेंट्स आएंगे उसके अकॉर्डिंग मैं आपको लेटेस्ट जो है सीबीटी के लिए किस तरीके से आप प्रिपेयर हों वो कुछ क्वेश्चंस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अगर आप चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में इन सारी चीज़ों को ज़रूर मेंशन करिए।
वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, जिन्हें ज़रूरत हो उन्हें ये वीडियो शेयर करिए। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।